तो अभी एक मैच होने वाला है पॉर्टिवीज लीक का ESP वार्स पीएसी के बीच 5 घंटे 8 मिनट के बाद तो बात करें मेरा टेलीग्रम चैनल लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में जाओ फटा पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड जॉइन हो जो और काईज हम इस वीडियो के अंदर किसी पी तरह की चीज़ को पुस्तायट नहीं करें वीडियो बहुत जादा सेफ और नॉलिजबल है तो बढ़ते हैं आगे तो सबसे पहले मैं बात करूँ इस मैच की देखो यार पॉर्टिवी आज ज्यादा मैच है नहीं ठीक है नही इस राम से कर चुका हूँ थोड़ा सा रिस्की है तो मैं वही बोलूँगा की अब देख ले ना भाई ठीक है अपने इसाब से सबसे बहले मैं बात करें गोल कीपर की देना एंड्रे फरेरा एंड्रे फरेरा को मैंने जान पूछ के लिए यहाँ पे मिरे को आप्शन था अ लेकि इनका प्लेयर आ गया मार्को ठीक है मार्को के बाद इनका प्लेयर आते है जॉपसन और जॉपसन के बाद इनका एक प्लेयर है आपके सामने फर्नेंडो फॉसेंको यह चारो इनके में डिफेंडर है अगर हम में की बात करें तो यह चारो में है अगर यह नहीं खेलत तो हम इसकी जगा बदल सकते हैं हमारे पास प्रेडिट बचने का एक option हो जाएगा लेकिन अब भी के लिए आप वी एंट्वेंस को सेफ करके रखो क्योंकि प्लेइंग बहुत अच्छी है ग्राका की बात करू जौजीनो ग्राका इस अ नाइस प्लेयर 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 प्ल नागे से बात करें नेक्स्ट बेर की नहूल को लूँगा नहाहूल जो की लास्ट मैच नहीं खेला था पर मैच खेलवाना चीज सेगिंड डिवेंडिंग के option खतम कर रहे हैं लोग गाईज पी विलियम को अगर मैं लेता हूं तो मेरे को भी risk लगता है तब ही मैंने का इस को ले लेते हैं आगे से बात करें सौरिया कि इसको जरूर लेना ये फोर्ट डिफेंडिंग में कैरलिस सौरिया था मेंन प्लेयर लास्ट मैच में मैं अपनी बात accept कर रहा हूं कि यहां पर यह प्लेयर बहुत जल्दी substitute हुआ था इस बात को मैं भी कह रहा हूं ये मेरे को गलत चिल लगी कि बीच मैच में 73 मिनिट में इसको सब्सिटूट कर दिया लेकिन हमें क्या पता भाई कि उसको ongoing मैच में injury हुई हो बिचारे को आपको कैसे मालूम ठीक है हम तो बोल देते हैं जो वो कर दिया substitute कर दिया लेकिन आज पता चलेगा अभी तक injury report नहीं आई नही तुम आपको पहले ही बताता आगे से बात करें फ्रेंको की देखो फ्रेंको को drop मत करना दो बार से flop जा रहा है लेकिन ये पूरे season सबसे hit player है इस second number पे सबसे ज़्यादा goal करने का record ESP की तरफ से है इस player का ESP team and A.Goms की बात करें Arthur Goms Lorenzo सबसे तगड़ा striker है ये midfielder नहीं है बाई striking करेंगा ठीक है मैं आपको जितना हद तक बता रहा हूं आप समझिए अब आप सोच रहोंगे मैंने या पे player है and Santos इसको लिया नहीं he was not playing from last one two matches तो देखते हैं इसकी जगा भी Carlos को ले लिया Carlos कुछ खास नहीं है चांस creator होता है तब भी मैं ले लेता तब भी मैं कुछ expect करता लेकिन क्या expect करूं या गोल तो बड़ी दूर की बात है जौस उलिटन काफी बड़ी आ प्लेयर है अब यहां पर confusion शुरू होती है कि R Fonte R Fonte is the main player मैं आपको साब बतातू हूँ यह ESP team का penalty taker है मत छोड़ना आगे से बात करे captain की तो यहां पर मेरा captain है R Fonte and vice captain है D Pereira और यह है थोड़ा risky यह जो रहने team बनाई है यह थोड़ी risky favor है जिनको safe जाने है वो कुछ ना करें captain Pereira को रुक लिए wise captain Fonte को यह थोड़ा safe है यह भी है risky लेकिन थोड़ी सी safe है ठीक है तो आप इसके ताब जा सकते हैं मिलता हूं आप लोगे से next video में अभी के लिए